नमस्कार दोस्तों, मैं जीत सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम आपको batane wale hain कि एस आई एस पंजीयन यानी student information system का पंजीयन आप ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं, उसका क्या process है। तो दोस्तों इस video में हम उसकी जानकारी देने वाले हैं। तो उसके लिए आप इस video को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट आए वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों एस आई एस पंजीयन करने का जो तरीका है हर यूनिवर्सिटी का सेम है। आप किसी भी एक यूनिवर्सिटी का जो process है देखकर आप हर यूनिवर्सिटी का एस आई एस में पंजीयन कर सकते हैं। तो दोस्तों एस आई एस पंजीयन करने के लिए आपको अपनी यूनिवर्सिटी की official website को ओपन करना होगा। जब आप ओपन करेंगे तो उसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा student information system का। वहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। यह दोस्तों student information system आपको लिखा हुआ मिलेगा। उसके बाद आपको यूज़र नेम और पासवर्ड फिलअप करने के लिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो जिनका registration हो चुका है वो यूज़र नेम और पासवर्ड फिलअप करके लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर दोस्तों एक बॉक्स मिलेगा कीप मी साइन इन। तो इस वाले बॉक्स पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपकी यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है सेव हो जाएगा। लेकिन जो नए registration करने वाले हैं तो उनको एक रजिस्टर्ड न्यू यूज़र का ऑप्शन मिलेगा। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, student registration only for student. तो अब आपको यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर और date of birth fill up करके शो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जब आप शो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। जो registration का जो process है उसमें आप देख सकते हैं कि सबसे पहले ये आपको बताया जाएगा कि your enrolment number is your user ID, यानी आपकी जो नामांकन क्रमांक है वही आपका यूज़र आईडी है। अब आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है, एक स्मॉल लेटर, एक कैपिटल लेटर, एक नंबर, एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। उसके बाद आपको दोस्तों एक वैलिड ईमेल आईडी जो है उसको दर्ज करना पड़ेगा, यानी ईमेल आईडी फिलअप करना कंपलसरी है। उसके बाद एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर भी आपको इसमें देना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों registration का जब process आप कंप्लीट करेंगे, जब आप फीस का पेमेंट करेंगे उसके बाद ही आपका जो registration है सक्सेसफुली प्रोसेस हो पाएगा। अब आपको दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका नाम, उसके बाद आपके कॉलेज का नाम, क्या कोर्स है, mobile number, email ID fill up कर लेना है, इनरोलमेंट नंबर मिलेगा। उसके बाद आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, आधार नंबर ऑप्शनल है दोस्तों, डाल सकते हैं अगर आपको पता है तो। ब्लड ग्रुप आपको कंपलसरी है, अगर आपको पता नहीं है तो I don't know का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके उस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें। उसके बाद हिंट क्वेश्चन मिलेगा, यानी अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप पासवर्ड कैसे रीसेट करेंगे, तो आपके लिए हिंट एक क्वेश्चन मिलेगा, उस वाले क्वेश्चन पे जाकर उसका जस्ट आगे में एक आंसर मिलेगा, आंसर को आप फिलअप कर लें। उसके बाद दोस्तों एक फ़ीस का अमाउंट होगा, उसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप उस पर पेमेंट करेंगे तो दोस्तों आपको पेमेंट गेटवे के लिए बोला जाएगा। पेमेंट आप एम पी ऑनलाइन या फिर UPI, credit card, debit card या फिर पेटीएम के थ्रू भी कर सकते हैं। उसके बाद जब आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा, रसीद आपके सामने जनरेट होगी, उसका प्रिंट आउट ले लें। उसके बाद दोस्तों यूज़र नेम और जो पासवर्ड है, यानी जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है और यूज़र नेम आपका इनरोलमेंट नंबर है, उसके लिए आपको बैक आना होगा। उसके बाद आपको रजिस्टर्ड यूज़र जो है उनका लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा, तो उसमें यूज़र नेम और पासवर्ड फिलअप करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। अब देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, home, student profile, admission slash enrolment detail, exam detail, result total, degree, transfer request, internal, external, marksheet, admit card, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ से मिल जाएंगे। तो दोस्तों ओपन बुक सिस्टम पे आधारित जो एग्ज़ाम होगा यहीं से आप क्वेश्चन पेपर भी डाउनलोड करेंगे और जो आपका फॉर्म होता है, एग्ज़ाम फॉर्म, इनरोलमेंट फॉर्म या फिर रिज़ल्ट, सब इसी प्रोफाइल से आप मैनेज कर सकते हैं। तो देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। कोई भी एक ऑप्शन आप सेलेक्ट करके अपने डिटेल को चेक कर सकते हैं। प्रोफाइल में किसी भी प्रकार का कोई भी करेक्शन करना है तो स्टूडेंट प्रोफाइल पे जाके आप वहां से करेक्शन भी कर सकते हैं। मार्कशीट की सेकंड कॉपी भी मंगवानी है तो आप इसी प्रोफाइल से जाकर मंगवा सकते हैं। एडमिट कार्ड भी डाउनलोड यहीं से कर सकते हैं। टाइम टेबल भी एग्ज़ाम का आप यहीं से देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको अपनी प्रोफाइल देखनी है तो व्यू योर प्रोफाइल पे जाकर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का आपका इंटरफेस होगा। आपकी जो प्रोफाइल है इस तरीके से ओपन होगी। उसके बाद दोस्तों व्यू योर इनरोलमेंट फॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इनरोलमेंट के बारे में डिटेल्स मिल जाएगी कि कितना फीस आपने पेमेंट किया है, कितना परसेंटेज था, क्या आपका कोर्स है। उसके बाद दोस्तों नीचे में स्क्रॉल करेंगे तो आप अपना जितने भी एग्ज़ाम आज तक दिए हैं उसकी डिटेल्स आपको यहीं से मिल जाएगी कि क्या एप्लीकेशन नंबर है, कितना आपने नंबर पाया है, रिज़ल्ट भी देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप माइग्रेशन सर्टिफिकेट, डिग्री या फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट जिसको कहते हैं उसको भी आप यहीं से ऑर्डर कर सकते हैं। इस, इसी प्रकार से दोस्तों आप अपने डिटेल को एडिट भी कर सकते हैं इसी पोर्टल से। तो दोस्तों एक पोर्टल में जो यूजी और पीजी के जो स्टूडेंट हैं ये उनके लिए एक पोर्टल में बहुत सारे सर्विसेज हैं। तो एस आई एस पंजीयन कंपलसरी है ओपन बुक सिस्टम पे आधारित एग्ज़ाम के लिए। तो अपना एस आई एस पंजीयन कुछ इन स्टेप को फॉलो करके दोस्तों कर सकते हैं।